नमस्कार दोस्तों, U K Gardening चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि रिपोर्ट किए हुए एडेनियम को क्या ट्रीटमेंट दिया जाए। जैसा कि आप सबको पता है कि हमने प्रीवियस वीडियो में हमारे दो एडेनियम को नर्सरी से ख़रीदा था और उन्हें रिपोर्ट किया था बॉन्साई पॉट में। आज का वीडियो उनके ट्रीटमेंट के ऊपर है कि रिपोर्टिंग के बाद में उन्हें कैसा ट्रीटमेंट दे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना टाइम वेस्ट करे। दोस्तों, एडेनियम का जो पौधा होता है वो फंगस के प्रति बहुत सेंसिटिव होता है। यदि इसके अंदर थोड़ी सी भी लापरवाही की जाए तो हमारा एडेनियम मर सकता है, इसमें रूट रॉट आ सकता है। दोस्तों, एडेनियम में फंगस की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा जब हम इसे रिपोर्ट करते हैं तब होती है। यदि इसमें थोड़ी सी भी लापरवाही की जाए तो एडेनियम का पौधा मर जाता है। तो चलिए देखते हैं अब फंगस का ट्रीटमेंट आपको क्या करना है हमारे रिपोर्ट किए हुए एडेनियम के लिए। दोस्तों, फंगस से बचने के लिए आप कोई भी फंगिसाइड को यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास साफ फंगिसाइड है। मैं इसका स्प्रे एक दिन की आड़ में करता हूँ, यानी कि एक दिन रुक करके अगले दिन मैं इसका स्प्रे अपने एडेनियम के ऊपर करता हूँ जिसको मैंने रिपोर्ट किया है। दोस्तों, जब आप फंगिसाइड को स्प्रे करें तो हमेशा एडेनियम को की पूरी जो बॉडी रहे उसको अच्छे से फंगिसाइड से गीला कर दें और जो ये वाइट पोर्शन है एडेनियम के, इसके ऊपर फंगिसाइड अच्छे से स्प्रे करें, क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव पार्ट होता है एडेनियम का, इसमें फंगस लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। एडेनियम की जो मिट्टी है उसके ऊपर भी फंगिसाइड अच्छे से डालें ताकि हमारे एडेनियम को रूट रॉट की डिजीज़ ना आए फंगस की वजह से। दोस्तों, फंगिसाइड का स्प्रे आप लगभग एक हफ़्ता चलने दें, इससे आपके एडेनियम के अंदर फंगस लगने के चांसेस और कम हो जाएंगे और एक हफ्ते में हमारा एडेनियम अपनी नई रूट्स को डेवलप करने लगेगा बॉन्साई पॉट के अंदर। इसके लिए लगभग एक हफ्ते तक फंगिसाइड को स्प्रे करें। दोस्तों, लगभग एक हफ्ते के बाद में जब हमारा एडेनियम ग्रोथ करना स्टार्ट कर देगा तो उसकी ग्रोथ को एनहेंस करने के लिए कौन सा फर्टिलाइज़र देना है, चलिए उसके ऊपर ध्यान देते हैं अब। दोस्तों, एक हफ्ते बाद हमको हमारे एडेनियम की जो ग्रोथ एनहेंस करनी है उसके अंदर इसकी ब्रांचेस, कॉर्डेक्स और रूट्स भी को भी डेवलप करना रहेगा। उसके लिए हम यूज़ करेंगे N P K nineteen nineteen nineteen. यदि आपके पास N P K twenty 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 भी है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। और यूज़ करने से पहले अपने जो NPK है उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू और उसका डोसेज एक बार चेक कर लें और फिर आप इसे अपने एडेनियम के ऊपर स्प्रे कर सकते हैं।
दोस्तों, मैंने NPK को कैसे यूज़ करें उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाया था और NPK के ऊपर एक डिटेल वीडियो भी अवेलेबल है मेरे चैनल पे, तो आप जाके उन्हें भी देख सकते हैं। उन वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ ही साथ आई बटन में भी मैंने उस वीडियो को अटैच कर दिया है, तो आप इस वीडियो के बाद में उन्हें भी देख सकते हैं। दोस्तों, NPK का स्प्रे हर हफ्ते अपने एडेनियम के ऊपर करें। इससे होगा क्या कि आपके एडेनियम की ग्रोथ और अच्छी होएगी और फ्लावरिंग सीजन पर ये जल्दी फ्लावर देगा और ज़्यादा फ्लावर देगा। दोस्तों, अब हम जिस फर्टिलाइज़र के बारे में बात करेंगे वो फर्टिलाइज़र देने से आपके एडेनियम की ग्रोथ डबल हो जाएगी और बहुत अच्छी तरीके से बूस्ट होगा। वो फर्टिलाइज़र है ये सीवीड एक्सट्रैक्ट। ये सीवीड एक्सट्रैक्ट की एक सैंपल यूनिट मैंने नर्सरी से ख़रीदी थी। ये वन फिफ्टी रुपीज़ की बॉटल थी और जब आप इसे अपने एडेनियम के अंदर देंगे तो आपका एडेनियम ढेर सारी ब्रांचेस भी निकालेगा और इसके अंदर फ्लावरिंग भी ढेर सारी होंगी। दोस्तों, ये फर्टिलाइज़र को आप महीने में एक बार अपने एडेनियम के अंदर दें, इससे आपको बहुत बढ़िया ग्रोथ मिलेगी। दोस्तों, आज की वीडियो में हमने जाना कि रिपोर्ट किए हुए एडेनियम को क्या ट्रीटमेंट दें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर यदि आप नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। बेल नोटिफिकेशन जो बनाएगा सब्सक्राइब करने के बाद में उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।